न्यूजीलैंड को जो है वो भारतीय टीम जो है भारतीय टीम को हल्के में नहीं लेना चाहिए भाई।
करेक्ट बात है, सही बात है।
मतलब इंडिया इंडिया बिल्कुल हल्के में लेना चाहिए क्योंकि भाई टीम में कई मैच विनर हैं भाई। जैसे आप ले लो डेल मिचेल ले लो, रचिन रविंद्र ले लो, डेवॉन कॉनवे ले लो, तो भाई मतलब जितने भी बंदे हैं यहाँ पर न्यूजीलैंड की टीम में वो अच्छी फॉर्म में नजर आ रहे हैं। और चाहे आप बोल्ट और सैंटनर भी देख लो अगर आप, तो बहुत ही इंपैक्टफुल साबित हो रहे हैं भाई, बहुत तगड़े इंपैक्ट है।
इंपैक्ट दिखाया उन्होंने।
चाहे और 2019 के जो सेमीफाइनल था वहां पे भी न्यूजीलैंड ने इंडिया को हराया था और अच्छे प्रदर्शन के बाद जो है वो न्यूजीलैंड और इंडिया का मुकाबला हो रहा है। और वर्ल्ड कप में भारत के खिलाफ भी जो न्यूजीलैंड का रिकॉर्ड है अगर आप देखो तो बहुत अच्छा है। सिर्फ वर्ल्ड कप ही नहीं, अगर आप सारे ही आईसीसी टूर्नामेंट में अगर देख लो तो शायद साल 2000 के बाद से पिछले 22-23 साल से जो न्यूजीलैंड का जो रिकॉर्ड है इंडिया के खिलाफ आईसीसी टूर्नामेंट्स के अंदर बहुत अच्छा रहा है। तो यार कपिल भाई के पास एक बार फिर चलते हैं। तो आ, क्या लग रहा है कपिल भाई की मतलब अगर न्यूजीलैंड की टीम को देखें काफी कंप्लीट नजर आ रही है और आईसीसी टूर्नामेंट्स में इंडिया से ऊपर रही है, एक नॉच ऊपर परफॉर्मेंस करके दिखाई है और इंडिया वाले भी सेमीफाइनल में जाके पता नहीं हमारी कहां से कमजोरी आ जाती है, तो हाँ कोई तो नजर है।
यार वो पता नहीं, वो कोई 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 नजर लगा देता है।
तो आपको क्या लग रहा है कपिल भाई, मतलब हमें मतलब किससे सबसे ज्यादा सावधान रहना चाहिए न्यूजीलैंड की टीम से?
बिल्कुल, देखिए आपके वाले अंदाज में एक अंग्रेजी वाला काफिया देता हूं यहाँ पर कि आईसीसी
आहा,
इरशाद।
टूर्नामेंट में न्यूजीलैंड की टीम है कंसिस्टेंट, सेमीफाइनल में किसी को देती है डेंट, लेकिन इस बार करेगी रिपेंट।
आहा।
तो इस बार हम ऐसा
ओए होए होए,
ओहो।
क्रिकेट खेलने वाले हैं कि न्यूजीलैंड के होश फाख्ता हो जाने हैं। ये ठीक है कि उनके पास बल्लेबाजी है, उनके पास गेंदबाजी है, और जैसा कि आकाश जी हमारे शो में अक्सर कहते हैं कि ये टीम बड़ी नहीं है, लेकिन इसके खिलाड़ी मिलकर ऐसा कमाल करते हैं कि ये टीम उस दिन बड़ी हो जाती है।
जी।
तो ये बात सही है कि इंडिविजुअल ब्रिलियंस इस टीम के पास है और वो दम रखते हैं। हम बिल्कुल भी ऐसा इसको टीम को नहीं खेलेंगे कि ये आ, कोई ऐसी टीम है, लेकिन हमारे पास वो बल्लेबाजी दिखाई दे रही है, हमारे पास अंडर द लाइट्स वो गेंदबाजी दिखाई दे रही है। मिडल ऑर्डर जब फंसता है तो तेज़ी के साथ रन बनाने वाले सूर्य कुमार यादव हैं, रविंद्र जडेजा हैं, तो हमारे पास वो मिडल ऑर्डर है। जब फंसता है तो श्रेयस अय्यर और के एल राहुल है। तो मुझे लगता है कि सारे बेसेस हमारे कवर दिखाई दे रहे हैं, अनलेस एंड अनटिल वो जो जिसे हम लॉ ऑफ एवरेजेस कहते हैं, उसको भी ये टीम अब ख़राब करती हुई दिखाई दे रही है कि ऐसी कोई चीज़ होती नहीं है। तो मुझे लगता है कि इस बार बिना कोई मुकाबला हारे हम वर्ल्ड कप की ट्रॉफी उठाने जा रहे हैं।
वाह,
ऑस्ट्रेलिया वर्सेस इंडिया फाइनल होने जा रहा है, क्योंकि दूसरे सेमीफाइनल में ऑस्ट्रेलिया जीतने जा रही है, मैं आपको बता रहा हूँ, और साउथ अफ्रीका अपनी गेंदबाजी की वजह से वो मुकाबला हारेगा, अपनी गेंदबाजी की वजह से मुकाबला हारेगा।
वाह वाह वाह। लेकिन नहीं कपिल जी, आपने कहा कि इंडिया बिना मैच हारे ये वर्ल्ड कप लेके जाने वाली है, तो आपके मुंह में घी शक्कर पहली चीज। <laughs> दूसरी चीज जो है, न्यूजीलैंड के अंदर एक जो शुरू में एक प्लेयर है जिसके ऊपर हमारे इंडिया के दो पुराने प्लेयर्स की जो कृपा बरस रही है, रचिन रविंद्रा की बात कर रहा हूं मैं, इसको, इस थ्रेट को कैसे न्यूट्रलाइज किया जाएगा?
हम्म
ये आते ही बंदा मारे जा रहा है, देख ही नहीं रहे सामने कोई ऑपोजिशन को।
बिल्कुल, आप देखिए उनकी भी स्कीम ऑफ थिंग्स में रचिन रविंद्रा ओपनिंग करेंगे उस लिहाज से थे नहीं, वो टिम साउदी नहीं खेले, वो टीम में आए छठे बॉलर के तौर पर ओपन करवा दिया, कमाल की नॉक खेली, नो डाउट शानदार क्रिकेट उन्होंने खेला है, बड़ा अच्छा सा बॉल उनके बल्ले पर आता है, अच्छे सारे ऑलराउंड शॉट्स हैं। और ऐसा नहीं है कि पहले शतक नहीं लगाया था, भारत के खिलाफ कानपुर में टेस्ट में शतक लगाया हुआ है, वो टेस्ट बचा दिया था उन्होंने, तो बैटिंग उनको आती है हमेशा से।
जी।
लेकिन एक नए अच्छे इमर्ज हुए हैं इस वर्ल्ड कप में, तेईस साल की उम्र में आप देखिए साढ़े पाँच सौ के आसपास, छः सौ के आसपास रन पहुंचे हुए हैं उनके, तो अच्छा क्रिकेट उन्होंने खेला है। लेकिन मुझे लगता है कि बुमराह से बच के जाना आसान नहीं होगा। वो जो 140 से 120 पर लेकर आते हैं, वो जो ऑफ कटर आती है, वो जो स्लोअर वन आती है, वो जो यॉर्कर आती है, इतनी वैरायटी है इस गेंदबाज के पास, वो जो कंट्रोल है वो आसान नहीं होगा पार पाना रचिन रविंद्रा से लेकर और केन विलियमसन तक।
हम्म।
ये ठीक है कि वो स्टेबिलिटी ज़रूर अब देंगे आके टीम को, वो शीट एंकर का रोल निभा सकते हैं। अगर इधर उधर विकेट गिर भी रहे हैं तो केन विलियमसन के पास वो ताकत है कि वो 50 ओवर तक ले जा सकते हैं। लेकिन मुझे लगता है कि हमारी गेंदबाजी न्यूजीलैंड की गेंदबाजी से बेहतर है और हम यहीं पर मैच जीतेंगे। गेंदबाज हमको ये मैच जिता कर देंगे।
बिल्कुल गेंदबाज भाई हाँ।
होपफुली शमी भी है, बुमराह भी है, सिराज भी है। सिराज भी अब तो अच्छे रंग में दिख रहे हैं। कपिल जी आपके पास वापस आते हैं, लेकिन पहले आप सब जितने भी हमारे व्यूअर्स हैं आपको दिखाते हैं India versus New Zealand one day record में क्या है, ये रिकॉर्ड क्या कहता है, कौन सी टीम ज्यादा मजबूत नजर आ रही है।
सारे।
आप यहां पर अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं 117 वनडे मैचेस खेले गए हैं दोनों टीमों के बीच में, उनसठ मैच जो है वो इंडिया जीती है और 50 मैच न्यूजीलैंड जीता है। तो ये जो ओवरऑल रिकॉर्ड है यहां तो टीम इंडिया की तरफ मतलब जो पलड़ा है वो भारी दिख रहा है। तो इस वजह से कह सकते हैं कि टीम इंडिया कम से कम ये अपने दिमाग में लेकर चल सकती है, प्रेशर ना ले तो ही बेहतर है।
हम्म।
लेकिन अगर आपको अगले रिकॉर्ड दिखाते हैं, ये है वनडे जो इंडिया में खेले गए हैं, 39 मैचेस खेले गए हैं यहां पर। यहां पर भी होम रिकॉर्ड जो है होम टीम का बेहतर है, टीम इंडिया 30 मैचेस जीत के आगे है, न्यूजीलैंड मात्र 8 मैच जीत पाई है। तो यहां पर भी टीम इंडिया के फेवर में ये जो है ये पलड़ा भारी हो रहा है और ज्यादा प्रेशर लेने की जरूरत नहीं है टीम इंडिया को।
हम्म।
अब इसको और नैरो डाउन करते हैं, ये ये रिसर्च वाले ज्यादा बोलते हैं ना नैरो डाउन अचानक से, हाँ तो मैं थोड़ा सा इंटेलेक्चुअल हो रहा हूँ।
हाँ नैरो डाउन हाँ जी। ओ जी।
वर्ल्ड कप रिकॉर्ड की अगर बात करते हैं तो फिर 9 मैचेस जो हैं वहां पर भी लगभग बराबरी का है, लेकिन थोड़ा सा जो पलड़ा है वो न्यूजीलैंड की तरफ भारी हो रहा है, क्योंकि 9 मैचों में से इंडिया ने 4 जीते हैं और न्यूजीलैंड ने 5 जीते हैं। तो ये एक रिकॉर्ड जरूर है जिसे इंप्रूव करना चाहेगी टीम इंडिया। और जब 10 मैच हो जाएंगे, जब ये सेमीफाइनल खेला जाएगा, तब 5-5 पे बराबर हो जाएगा मामला, क्योंकि टीम इंडिया जीतनी चाहिए यहां से।
बराबरी हो जाएगी। भाई यार बराबरी का तो मौका है यार, क्योंकि टीम इंडिया जिस तरीके की फॉर्म में चल रही है, हर एक खिलाड़ी मतलब पंद्रह के पंद्रह खिलाड़ी जो है इंडिया की टीम में वो खेल चुके हैं और हर एक बंदा परफॉर्म कर चुका है।
यार सब टेस्ट हो गई, ये बात सच है।
ये सब।
और मतलब सारे के सारे जो भी हैं, जब उनको करेक्ट टाइम मिला है Unlike Babar Azam, unlike Rizwan, unlike Pakistan, team India का हर प्लेयर चल गया।
हाँ।
यहाँ पे तो ये सब्स्टिट्यूट, मेरे को याद है ऑस्ट्रेलिया पाकिस्तान का मैच था, सब्स्टिट्यूट था, सारे बोल रहे थे उसामा मीर का, उसामा मीर का, उसको लेके आओ।
ले आए।
उसके बाद अचानक से लेके आए, पहले सब्स्टिट्यूट बना के लेके आए, भाई ने वार्नर का कैच छोड़ दिया, सेंचुरी बनाई और पाकिस्तान हार गया।
हाँ। हाँ लो जी।
सब्स्टिट्यूट में ही हरा दिया भाई। वहां पे अगर वो बंदे को सच में खिला लेते क्या ही हाल हो जाता।
अनलकी मीर हो गया भाई वो उसामा मीर के बजाय। तो भाई हम लोग कुल मिला के पाकिस्तान पे तो आई जाते हैं। आप, आपको पता ना हम कितना लव करते हैं यार पाकिस्तान, थोड़ा प्यार है जी हमारा, लेकिन।
ये हो जाता है थोड़ा सा कंपैरिजन में।
Zee News.